हालो फ्रेंच सू वेलकम यू आज मैं आपके जब वीडियो लिखाना हो देखिये बहुत इंपोर्टेंट के वीडियो बात करेंगे रियालिटी सेक्टर के स्टॉक्स की और आप समझोगे सचाई अब आपको देख रही होंगी यह बड़ी बड़ी हाई-rise बिल्डिंग्स लेकिन इन बिल्डिंग्स को बनाने के पीछे बहुत सारी कंपनीज का हाथ होता है अब उन कंपनीज के रोल को समझने की कोशिश करेंगे और साथ में प्राइस एक्षन को समझने की कोशिश करेंगे एक नहीं बल्कि अनिक स्टॉक्स जब इस तरीके से अपर्चुनिटी देते हैं पूरा का पूरा सेक्टर छोटे से छोटा बड़ा से बड़े स्टॉक्स चले समझते हैं सीखेंगे बहुत सारी चीजे और आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दूगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें बैल अकन को प्रेस कर लें जिससा आपको नोटिफिकेशन आती रही है और प्राइस सेक्षन में आप जोइन कर सकते हो मेंबर से जोइन बटन पर क्लिक करके प्राइस सेक्षन में आज की डेट में एक बहुत इंपोर्टेंट वीडियो आपके सामने रखा गया दस्ट्रॉंग बुलिस फोर्स यह स्ट्रॉंग बुलिस फोर्स वाला वीडियो जरूर देखें भी देखें यह प्राइस सेरीज का है लेकिस आज हम रियालिटी सेक्टर के बारे बात करने वाले हैं रियालिटी सेक्टर की जब भी बात आती है तो यहां पर सबसे बड़ा स्टॉक डील अलफ आपके सामने निकल के आता है फिर गॉद्रेज प्रॉपर्टी जो आपको होगा 629 पे पहुंच चुका है एक लाख 55,000 करोर का हो चुका है मार्केट के अप्लाइशन बहुत ही बहतरीन लग रहा होगा लेकिन डीलफ का चार्ट हमें क्या कुछ दिखा रहा जड़ा देखिए तो डीलफ की चार्ट का डेली चार्ट में आपके सामने रख रहा हूं हम लेकिए बार- conceal आपको एकि चीज कहते है कि जब भी आपको ऑप अपर्चुनिंटी मिले उस ऑपर्चुन्री वाली opportunity देगा यह देखिए 400 के आसपास का entry stop loss आपके सामने है और dlf का आप जवाब देखिए सीधे सीधे percentage rally देखिए मैं कहूंगा आपने कहा है कहीं इस level से लेके current price में मतलग 50% की rally लेकिन बड़ा stock है large category स्टॉक है तो हम आपको सीधे सीधे कहते हैं इस category के स्टॉक में आप ऐसे डबल ट्रिपल वारा return expect नहीं कर सकते हैं लेकिन एक healthy return आप expect कर सकते हो April से लेके अब तक देखिए 6-7 महिने के अंदर बहातरीन rally dlf की तो चले लावल है देखिए April 27 के आसपास का क्यों यह stock सामने आया इसकी cycle के बेसिस पर अगले stock के उपतर ऊपर चलते हैं देखिए ओबर रियालिटी और रियलिटी पचाहस जार करो इसका माक्रिकाप्रेशन पर कम नहीं यह भी बहुत ही बहातरीन है आपको गयार बहुत ही बढ़िया तरीके से रियलिटी सेक्टर ने हमें रैली दी है अब ओबर रियलिटी को जाके देखिए April 27 के आसपास आपको कहा कि यह सारे स्टॉक्स आपके सामने हम बिलकुल टाइम टो टाइम लेका है देखिए बहुत ही बढ़िया तरीके से डेली पे एक हाई बना के करेक्शन दे रहाता ओबर रियालिटी तो चलिए ओबर रियलिटी के इस हाई बना के करेक्शन को देखते हैं और April 27 के ऊपर चलते है April 27 यह यह जो करेक्शन है 26 27 प्राइस था 900 और आज की डेट में अगर आप इस बड़े लार्ज काप कैटेगरी के स्टॉक को देखोगे 900 से पहुंच चुका है सीधे 1400 की जोन पे बहुत ही बैतरीन हमेशा लेकिन हमारे पास क्या है बहुत ही इंपोर्टेंट साइकल का स्टार्ट यानि कि बिल्कुल जड़ पे यह स्टॉक आता है और आज की डिट में 50% की यह भी आपको दे चुका है लेकिन अगर आप मेरे से कहोगे कि स्टॉक को मैं अब खरीने जा रहो तो मैं आपको कहूंगा कि हमारा जो पैरामिटर है जिसमें हम देखते हैं अपॉर्चनिटी बिल्कुल तौबा तौबा ना ना क्योंकि हमें अपॉर्चनिटी की तलास करनी है साइकल की स्टार्टिंग में चाहे थोड़ा पेशंच चाहे वेट करना पड़ जाये लेकिन स्टॉप लॉस हिट क्या हो ना हो जाए लेकिन अंटरी करनी है तो डेली टाइम फ्रेम पे सा cycle की starting में entry करना सबसे बहतरीन opportunity हमारे हिसाब से आपका opinion different हो सकता है लेकिन हम breakout नहीं बलकि cycle की starting की base पे चलते हैं और cycle की starting ने 50% का move इसको भी दिया और अबरे reality का यह आप पार्ट देख सकते हो चलिए अगले stock के तरब चलते हैं उससे सीखेंगे बहुत कुछ prestige states project को समझते देखें प्रेस्टी इस्टेट प्रोजेक्ट यानि की यह देख सकते हो बाप यहाँ पे daily की cycle start होती है almost देखिए of 470 के 277 अप्रिल का वही वीडियो एक एक वीडियो के बारे में चर्चा की एक एक stock के बारे में चर्चा की है कुछ के चार्ट दिखाया है कुछ को का कि आप बाकी आप देखना यह देखिए clearly प्रेस्टीज state को almost 500 का level मैं कहूंगा अगर आपने entry करी stop loss आपके पास तयार है और 500 से पहुंच चुका है 900 जैसे मैं आपको कहा कि stock बड़ा हो छोटा होता रहेगा आपको return बढ़के मिलते रहेंगे तो इसका market calculation कितना अभी तो यह double के आसपास पहुंच चुका है लेकिन उस time पे यह देखोगे तो यह कितना होगा 20-22,000 करोड का market calculation अगर आप इस वीडियो में देखोगे तो आपको वह भी दिख जाएगा कि किस तरीगे से यह market calculation कितना कम था तो मैं आपको प्रेस्टीज स्टेट का चार्ट दिखा रहा था तो देखिए चार्ट में और percentage क्योंकि market calculation कम था तो आप यह देखिए इसका 90 प्रतिशत का return तो market small category के stock mid cap category के stock they have bigger a potential than large category क्योंकि वहाँ पे move हो रहा है price उसको move करने के लिए बड़ा price चाहिए बड़ा पैसा चाहिए मूटा पैसा चाहिए यहाँ पे छोटे पैसे में क्योंकि market calculation कम है तो थोड़ा रिस्क भी होता है लेकिन उसी रिस्क के basis पे रैली भी जब्रतस होती है तो यह 90 पॉसेंट का move आपको देखने को मिला है फॉनिक्स मिल्स के उपर आते हैं 42,000 करोड का हो चुका है मार्किट का प्लै हे लेकिन फॉनिक्स मिल्स के शीर को तो देखिए साइकल कब स्टार्ट वी थी वही यह देखिए तहुढ यह इस में लेडेटर्ट कर रिटर्न फॉनिक्स मिल्स को भी आप देखिए यह यह प ses आब आया था और इसके बाद स्थायली आप क्लियर ली और फॉनिक्स मिल के शियर को आपने भी देखा कैसी सिचुवेशन है अमेजिंग है कि नहीं है तेरा चौद असरों की लेवल पर आया था और अब देखें क्या रहली आपको देखने को बिल रहे हैं अमेजिंग मैं कहूंगा लेकिन यही तक नहीं रुखेंगे और स्टॉक्स को समझने की कोशिश करेंगे फॉनिक्स मिल के बाद हम देखते हैं और स्टॉक यानि की मैक्रो टेक डिवेलपर मैक्रो टेक डिवेलपर हमें एक बहुत ही बहतरी पोजिशन बना के दे रहा था उस लग किसे तरीके से आवर्ली पर यह यहीं स्टा shouldn का रिजेक्शन और यहां से कभी भी गयen की स्टॉक को देखते हैं समझते हैं और इसके बाद यह देखिए 500 से सीहोंटी सावन्टी सावन परसेंट का रैली इस पटिकुलर स्टॉक ने यानि कि मैक्रो टैफ डिवलपर ने भी दिया यह लार्ज कर चुका है बहुत ही जबर्दस्त वाला गॉद्रेज प्रॉपर्टीज को देखेंगे ब्रिगेड एंटरप्राइज को देखेंगे जरा इन स्टॉक को भी देखेंगे क्योंकि यह भी हमारे उसी कैटेगरी के स्ट स्टॉक्स है गॉद्रेज प्रपर्टी साइकल स्टाटिड और यहां बारासो तेरह सो आप देखेंगे अठारा सो के लवल पर और दूसरा हमारे पास जो स्टॉक था ब्रिगेड एंटरप्राइज को भी समझने की कोशिश करेंगे एक नहीं बल्कि हर कोई स्टॉक आपके देखने को मिली है एक नहीं बल्कि अनेक स्टॉक यहां पर पॉजिटिविटी तो आपको इन सारे स्टॉक से माजम से एक चीज समझ में जरूर आगी होगी अगर एंट्री किसी स्टॉक में करनी है तो वो बेस्ट एंट्री है साइकल की स्टार्टिंग में उसके बाद एं स्टॉक लोग का आपका डीप जो है स्टॉप लॉस अवेलेबल होता है तो उमीद करता हूं कि इन अनेक स्टॉक के माध्यम से आपको रियालिटी सेक्टर की रियालिटी पता लगी होगी और आप इससे आप कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे डीलेफ गौदरेज प्रपर है इसने जो रैली दी है अमेजिंग मैं कहूंगा 100% की यह रैली होगी और यहां पर भी करेंट प्राइस के साब देगो तो 70% की यह रैली होगी तो उमीद करता हूं चीज़ें आपको समझ भायोंगी तो सीखते रहिए प्रैक्टिस जरूर करते रहिए आपको एक ही चीज है अबे मैं करते रहिए कि यह दोगी करते रहिए जर द mega मुपला दो भी करता हैं चीज़ें Schweiz जरूर क्वानी जरूरा चनॲर को समझ पर भी का करते कि और रहु़